जैहिन प्यारे विध्यारतियों आज हम लोग समरीज संख्या में प्रस्णावली 5.2 के लिए कुछ इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे तो आज की इंट्रोडेक्शन क्लास में हम देखेंगे कि आर्गेड प्लेव्ट होता आर्डs plane सम्रिश संख्या में हम लोगों को पढ़ना है जैसे हम लोग निर्द्यसांग Major में कारती तल पढ़ते हैं उसी कॉंसेप्ट पर आधारीत हमें आज पढ़ना है तल उसका नाम है जो पढ़ना है ठीख है देखे आज के टॉपिक भी निवे के खुट करेंगे हैं सबसे पहले पॉइंट होगा हमारा अर्ग प्लेशन और दूसरे पुईंट में हम cover करेंगे सम्री संख्या का इस पॉइंट को हम cover करेंगे और साथ में यह भी देखेंगे कि किसी भी संख्या का koda कैसे निकाला जा सकता है इसे हम लोग argument कहते हैं अंग्रेजी में थ्यान सुनिए यह आर्ट प्लेड और सम्रीज संख्या का दुरूई निरूपर्ड जिसके अंतरकत पढ़ा जाता है उसे हम लोग कहते हैं का सम्रीज संख्या का सम्रीज संख्या का तो हम लोग इस दोनों टॉपिकों इन दोनों टॉपिकों को समरी संख्या के जामिती निरूपड के अंतरकत कवर कर रहे हैं ध्यान से देखिए समरी संख्या का जामिती निरूपड जामिती निरूपड किसका है ये संब्रिस संख्या का संब्रिस संख्या का जामतिन रूपण हम लोग संब्रिस संख्या को जेड मानते हैं और जेड बराबर क्या होता है ये प्लस आई भी लिखते हैं या जेड बराबर क्या लिखते हैं ये एक्स प्लस आई वाई लिखते हैं जिसमें हमारा ये यह जो होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं रियल पार्ट बोलते हैं और दूसरे बी को क्या बोलते हैं इमेजनरी पार्ट बोलते हैं ठीक है न यह हमारा कौन सा पार्ट है और यह हमारा कौन सा इमेजनरी पार्ट है आईए जामती नुरूपर्ण करते हैं किसी भी संख्या क देखे जामती नुरूपण में हमारे पास क्या होते हैं निर्दे सांग कार्थी तल की तरह हमारे पास यहां भी एक तल होता है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं आर्ड प्लेंड बोलते हैं लिसकर आप से अपी बात करें कोई कि premise कहते हैं तो ऐसा तल सवने संख्याओं को परदरश्षित किया जाता है समरे संख्याओं का जामिती झेनी रूपड किया जाता है क्या कहलता है न प्लेंड में आप लोगो ध्याद हो कि कि जब आप कार्तितल पढ़ते हैं दूसरी बात किसे हम लोग YS कहते है यहां अर्ग प्लेन में क्या कहलता है imaginary क्या कहलाता है imaginary axis ठीक है मतलब हम लोग इसे कहते हैं कालपनिक अक्ष ठीक है जैसे यह हमारा a है और यह हमारा b हम लोग समरी संख्या में यह देखे थे कि यदि हमारे पास कोई समरी संख्या z बराबर a प्लस i b है इसे हम लोग इस format में भी लिख सकते है a और b की format में भी लिख सकते है तो इस प्रकार से हम लोग अगर देखें कि हमारे पास z बराबर अगर 2 प्लस 3 i है तो समरी संख्या 2 प्लस 3 आई का geometrical representation क्या होगा कि जामती रूपड क्या होगा हम लोग देखेंगे किसे भी हम लोग किस ट्राइब से लिख सकते है बिंदू की तरह लिख सकते है जिसमें हमारा 2 जो है वो real है और जो 3 है वो क्या है imaginary है तो ध्यान से आप देखिए ये जेट बराबर 2 प्लस 3 आई को represent करने के लिए हम यहां क्या करेंगे इस हैच में इसे क्या बोल रहा है orgin क्या बोल रहा है is origin जिसमें हमें कहा जा रहा है कि ये 2 खाने किस पर है real access पर है और 3 खाने किस पर है imaginary axis पर है किस पर है ये हमारा real access पर है और यह अमारा कहां है इमाजैनरी एक्सिस तो और यह दो किस पर होगया रियल एक्सिस पर होगया तीन खाने की बात करें ती हराहा हो पर प्रतम चतुर थांस होता है उसमें प्रतम चतुर थांस होता है उसमें दूसरा पॉइंट जो दूसरा तल होता था उसमें पहला माइनस होता था और अगला क्या होता था फीर से इसे वाले पॉइंट की बात करें तो pushes माइनस होते थे और इस पाइंट िचार और एक प्रतरशित करना चाहें amasबने तीन को किस खाने में रहेगा चौत चौते खाने में रहेगा तो चौते खाने में में से प्रदशीत करना ही समरीष संख्याओं का क्या कहलाता है जामितीन यू रूपड कहलाता है ठीक है आप सम्रीष संख्या को सबसे पहले क्या लिखे A और B की format में लिखें मतलब उसमें से क्या imaginary और real part को बाहर करें और उसके बाद सामान्य रूप से जैसे आप कारती तल में दरसाते हैं वैसे ही क्या करें आप इन दोनों axis पर दरसाएं ध्यान रखें जिसे आप यक्स अच्छ मानते थे वह आप क्या कहलाता है real axis कहलाता है जिसे आप क्या मानते थे वाई मानते थे वह इस टन क्या कहला रहा है imaginary axis कहला रहा है बाते सब वही है पहले तल में हम निसे क्या बोल रहे है प्लस प्लस अगले तल में क्या बोल रहे है माइनस प्लस तो कार्थी तल से संबंधित जो पॉइंट हम लोग निरूपित करते थे उन पॉइंटों को निरूपित करने के लिए सम्रीज संख्या का ये कार्थी तल गहलाएगा ठीक है जिसे हम लोग क्या बोल रहे हैं आर्ग प्लेंड की कहानी अब जहां सुनिए अगर इस आर्ग प् और 0 प्लास ऑईगा क्या मतलब हो जाएगा 0 और 1 मतलब इसका क्या है यह हमारा जो quiяс paid पार्ट rozp यह हैं और मेंक्स क्वाइब एक है मतलब लोग कहा मिलेगा सिर्फ स्टिंड और मिले का मिलेगा मैंजनी आक्स मेलेगा एक यहां हो ऻ्यूगा और यह क्या होगा यh समझारा आपको यह क्या होगा मैं खालेंगे सबस्क्राइब निकालेंगे इसे निकालेंगे थो पैट समणारा हो जाएगा zero और minus क्या एक ठीक है zero minus 1 अब फिर से यह पता है कि हमारा जो रियल पाइट है वो फिर से zero है और imaginary party माइनस एक और उसके लिए आपको किदर चलना पढ़ेगा यह तो plus होता है और फिर चलेंगे तो क्या होजएगा क्या तु 해도 प्रतुरिशित करने मी वी क्या करेंगे खोंक द्यूज़क करेंगे तो आपको ध्यान समझे ना चाहिए कि या और होता है ठीक है आध में हम लगर रियल एक्शेस की कि बात करें और किसी बात करें रियल एक्सिस के ब्लस दिसा और माइस दिसा की बात करें तो माल लीजिए हमारे पास को जेट बराबर नंबर हो क्या नंबर हो समरी संख्या हो क्या हो पांच हो क्या हो पांच हो तो पांच के लिए हमारा सिर्फ और सिर्फ क्या रहेगा पांच के लिए दूसरी बात कि यही जट रावर क्या हो जाए माइनस पांच हो जाए तो यह खाया जाएगा यह दिखाया जाएगा िसंख्या का रूली है है कि सम्रिस के इससंख्या का रूभ है कि तो ऑर न पैड़का Wisconsin पड़ेगा कि नपसल न Gibson न पड़ेगा ध्यांस देखें की सिभी सम्रिसंख्या को हम लोग उसे पोलर फॉर्मिंए कैसे लिखेंगे दुरी का मतलब होता है ना कैना हन से हम लोग सबसे पहले आते सुनिए और समझी यह हमारा क्या हो गया आध्यों गया है आज विप लेंट है समझ रहे हैं जिसका नाम Nature हमने क्या दे दिया है हमने इसका मैल लिया है क्या और बी माल लिए शेया लिया है तो मूल बिंदू से हमने P को क्या कर दिया, मिला दिया है, तो मूल बिंदू से अगर P को मिला रहे हैं, मूल बिंदू से क्या मिला रहे हैं, तो ये जो रेखा बनी है, ये एक वेक्टर की तरह कारे करती है, किसकी तरह कारे करती है, एक वेक्टर सदीस की तरह कारे करती है, ध देख लीजिए अगर आपको अभी भी नहीं समझ आया है तो पी को मान लेते हैं वह पास जो पी है वह एक समरीश संख्या है कैसी समरीश संख्या है समरीश संख्या है एक प्लस आई बी की फौरमिट में ठीज़ है अगर हम लोग इसका मॉड निकाले तो मॉड फ्य जिड्ड क्या हो जाएगा मॉड फ्य प्लस इप्लस ऐड वी थिख है और यह हो जाएगा रूट अन्डर आफ ए स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा भी स्क्वायर ठीक है सेम यहां देखे द्यान से अगर हम यहां मूल बिंदु 006 इस बिंदु पी के बीच की दूरी भी जाद करें तो मूल बिंदु से उसके बीच की दूरी ओपी हो जाएगी और वह क्या कहला की ब्लाइगा रूट अंडर ए 2 लाएगा 20 कंगल लाएगा ठीक है यह जैंक बश्मारी थिक जलांस तर आप देखेंगे इस यह बहुन का रहे हैं क्या करें है क्कियो करें हुंत हुम तो हमारे पास जो मार अफजेड है उसे हम लोग क्या लिख रहे हैं यह हमारा क्या हो जाएगा ठीक है आप भी क्या कहलाएगी हमारी डिस्टेंसी कहलाएगी क्या कहलाएगी डिस्टेंसी कहलाएगी सिर्फ मारा लिखने का तरीका बदल रहा है आप चाहें तो आप आर की में राखी है मान क्या करें है कि आ सँगे इस निन मेंक आउनी कि ठीक है तो यह बंब उसके लूब क्विश मृब खीज दें क्या nouveau कि इस एक सेक्सिस के लिए दूरी कैना एक हलाएग необходимо ठीछे ऐड़े माल लेते हैं एक सेक्षिस से متना चृटाल बना रही है ठीटा गोड़ बना रहा है कितले अगर हम लोगों को क्या पता हो अगर हम लोगों को इस निकालना हो ए और बी निकालना हो तो ध्यांस बखिए सबसे पहले किसका प्रयोग करेंगे साइन का प्रियोग करेंगे, किसका प्रियोग करेंगे, साइन का प्रियोग करेंगे, तो साइन ठीटा बराबर हमारे पास होता है, लम बटा कर्ण, क्या होता है, लम बटा कर्ण, अब देखें, साइन ठीटा बराबर हमारे लम बटा कर्ण होता है, तो लम बटा कर्ण होता है तो लम हमें क्या लब यह वारा है लम कमान रख देते हैं तो यहां क्या हो जाएगा कर्ड कमान हो जाएगा कर्ड इंटू क्या हो जाएगा साइन ठीटा ठीक है और इसकी जगा लिखा जाएगा बी लिखा जाएगा अब द्यास देखिए बी बराबर हो जाएगा हमारे पास क ındaೆइ भी लिखेंगे यहमारा क्या लाएगा आईवी भी कहला हैगा इसलिए साइन ठीटा के साथ कौन आ रहा होगा आई भी चल रहा होगा ठीक है ना यह रहाप नाभी ठीक है आगे देखे ध्याद से अकर एक निकालना हो गया अब ध्यास देखिए अगर आधार की बात करें तो आधार हमारे पास a है और a बराबर हमारे पास क्या हो जाएगा, a बराबर हमारे पास हो जाएगा, क्या, क्या हो जाएगा, k, ठीक है, k cos theta, अगर संख्या ले eliminating फशनी नहीं घंटाई तो आई हो जाएगा क्यों क्योंकि जब हम लोग इस की value उठा करके a व्राबर और b व्राबर उठा के रखेंगे तो दोनों की value में i हमई फिर से मिल जाएगा ठीक है अब ध्यांस देखिये अब सम्रिष संख्या मारे पास क्या थी ध्यांस देखिये अगर हम सम्रिष संख्या की बात करें तो हमरे पास सम्रीज संख्या Z बराबर क्या थी, A plus IB थी, हम लोग क्या कर रहे है, Z बराबर एक ही जगा रख देते हैं, क्या रख देते हैं, A बराबर रख देते हैं, root under A square plus B square, root under A square plus B square, और क्या, cos theta, ठीक है न, आगे देखे धान से, फिर हमारे पास क्या था, यहां देखे, यहीं देख लिजे, यह plus है, हमने यहां क्या लगा दिया, plus लगा दिया, यह हमारे पास क्या है, I है, B की value देखे, B की value हमारे पास क्या है, common है हम लोग इसमें से क्या कर लेते है root under a square plus b square क्या कर लेते है common ठीक है तो हमारे पास जो बचेगा वो क्या बचेगा बचेगा क्या थीटा क्या बचेगा एड़िख ना यह हो क्या मारा अब आगे अ और क्या हम Mu 나 बचेगा थीटा सो प्लेस आई साइ 할 सपते हैं ङरक है दूसरे बात इसी मौन अबचित को आप यह भी लिख सकते हैं प्लस क्या हो जाएगा आई साइन ठीटा यह है आपका क्या संख्या का दुरूइद निरूपर ठीक है आप क्या कर सकते हैं किसी भी संख्या किसी भी संख्या ए प्लस आई बी को ए प्लस आई बी को दूसर करीके में लिखना चाहें तब लिख सकते हैं आर ब्रेकेट में कॉस ठीटा प्लस आई साइन ठीटा ठीक है यह हमारा क्या है समरी संख्या समरी संख्या ए प्लस आई बी का कौन सा रिफ्रेजेंटेसर फॉर्म यह हमारा पोलर फ सकते हैं अकर हंहें कि आप कंद आप सकते हो तो हम उसका क्या उनके और कर सकते हैं उसके दुन हमारा A plus IB का क्या दुरूइन रूपर ठीक है आगे बढ़े हम लोग क्या कोण निकाले यह 10 कोण निकाले अब देखे ए और बी के बारे में पता ही है तो हम सीधे सीधे यहां देखे ध्यांसी हम 10 भी यूज कर सकते हैं कि 10 ठीटा बराबर क्यों क्यों यूज कर सकते हैं क्यों कि हमने क्या क्या यूज कर लिया है साइन यूज कर लिया है और क्या यूज कर लिया है तो हमारे पास क्या 10 की बारी है तो 10 को यूज कर लिजे और दूसरी बात 10 यूज करने का रीजन यह है क्योंकि यहां 10 यूज इसलिए कर रहे हैं कोण निकालना है तो हमें चाहिए क्य है और आधार की वैल्यू क्या है ठीक है ठीक है तिया हमारा हो जाएगा बी अपान ए ठीक है यहां हम लोग इसे कह सकते हैं कि ठीटा बराबर टैन latter ब्लवर्स बीवाई ट्दैटर बरहरबर क्या टैनिवर्स व्लाइए ठीक है यह हमारा संग रहा है जो फोलां ग्यारी रहा एक है तो झाल एक हमारा मुंत चील लिया गया डिलागा क्या ग्याद करेंगे किया की समरी संख्या के टार इसका रोटेशन उसका रोटेशन आपके लिए बात सकते हैं ठीक है लेकिन अगर यहीं वाली बात जो समरी संख्याया हमने खीची है उसे अगर हम इसे खीच दें कैसे जए एसे खीच दें मतलब दूती तल में खीच दें तो यहां से नहीं होगा वह हमें सब्सक्राइब होता है किसे होता है तेल से आप यह समझें कि जो छेटा की वेल्यू हमेंसाल ली जाएगी वह पाई से ले पर आजबुआ हमाई से लेकर की-अच्छा-ब्रोस माईन सब्सक्राइब ऴधिदीर गी development बड़े होगी क्यों होगी क्योंकि जो सम्रिष संख्या होता है उसका रिप्रजेंटेशन में इसका प्रद्विम नीचे बनता है ठीक है जिसे यहां पी बरावर यह है तो इसका प्रद्विम कहा बनेगा नीचे बनेगा इसलिए ठीक है अगर यह इधर की तरफ ठीटा है इधर की तर है तो यहां से जो कोड बनाएगी उसे क्या बनाएंगे हम लोग ठीटा बनाएंगे इसके बारे में जनकारी कैसे मिलेगी हम चलेंगे यहां से कहां से चलेंगे यहां से चलेंगे लेकिन यहां पहुंचेंगे तो क्या हो जाएगा पाई क्या हो जाएगा वाई हो जाएगा और पाई हो competent पहले ही नुछ थीपह ᓲवार्व क्य रूब ना है थीटा तो ये हमारा माइन और पाई ठीटा ठीक है दूसर के अगर बात होगी तो इसके लिए सूत्र होगा हमारा क्या पाई माइनस ठीटा इधर की बात करें तो यहां से लेकर यहां तक क्या होगा माइनस ठीटा होगा क्या होगा माइनस ठीटा होगा ठीक है यह रहाब का क्या माइनस ठीटा लेकिन यहां की बात होगी तो इस तल के लिए अगर आप बात करोगे तो यह क्या हो जाएगा माइनस क्या ह माइनस पाई है और उसमें से माइनस ठीटा घटाएंगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस यह हो जाएगा माइनस पाई प्लस क्या ठीटा ठीक है यह चारो तलो की बात है किसकी बात करें किसकी बात करें कोडों की बात करें तो कोड के लिए हम लोग क्या लिखेंगे ठीक है चीन और कोड हो गया ठीक है ठीटा दूसरा क्या चिन अगर प्रथम तल है तो चिन हमारा क्या रहेगा और बी रहेगा दोनों positive positive रहेंगे तब हमारा क्या बनेगा ठीटा अगर तल हमारा क्या हुआ दूती हुआ दूती तल में क्या होता है पहला माइनस होता है और दूसरा क्या होता है प्लस होता है ठीक है तो इसका क्या हो जाएगा पाई माइनस ठीटा तर तल तीन हुआ तो यह क्या हो जाएगा माइनस ए और माइनस भी हो उस ट्राइम माईनेश पाई प्लस क्या बनेगा थीटा, अगर तल 4 हुआ, तो क्या हो जाएगा, A माईनेश B हो जाएगा और उस टाइम मारा क्या बनेगा, माईनेस थीटा, ठीक है न, यह रहा चिन और उसके टलों के हिसाप से आप खैसे कोडांग घ्यांद करेंगे ठीक है आगे बढ़े मुझे पूछा जाता है पोलर फर्म में ये भी पूछा जाता है कि आर्ग्यूमेंट आफ जिट क्या आर्ग्यूमेंट ठीक है आर्ग्यूमेंट जिट का मतलब होता है क्या होता है कोडांग क्या होता है कोडांग किसका समरी संख्या का समरी संख्या का तो कोडांग याद करने के लिए वैसे तो सीधे-सीधे ठीटा आप याद कर सकते हैं लेकिन कोडांग याद करने के लिए आप क्या प्रियोग करेंगे? आर्ग्यूमेंट क्या प्रियोग करेंगे? आर्ग्यूमेंट सब्सक्राइब लियुक। दिखें कुछ उद्रहणों के माध्यम से हम समझने का प्यास करते हैं इस सब का प्रियोग हम लोग कैसे करने वाले हैं। चलिए नोट कर लीजे फिर हम लोग आगे बढ़ें। कि हम लोगों ने अंग्डीप भी पढ़ोई लिया हैं सम्रिशसंख्या क्या पढ़ लिया है वूद डाणों के माध्यững साम यहिए प्लस आई-लूरुट hill क्या ये हैं 1 प्लकि स्था करना है चाहिए कि 10 लिए च्छा करना है उसक्ष भी नहीं करने की ज़्रूरत है कुछ भी नहीं करने की जरूरत है हम लोगों नहीं सबको सिखा है आप को क्या करना है सीम पली क्या का करना है simply सबसे पहले मॉड अब जिटешь करना है जिसे हम लोक्त क्या बोलेंगे आड बोलेंगे ठिक है तो क्या हो जाएगा हमारा यह हो जाएगा इन्ड वजिट बराबर है मौड अप जिड यह से हम लोग क्या बोलेंगे और मिल गया अब मैं श्रीटा चाहिए ठीटा द्यांस देखें अगर हम लोग को ठीटा मिल जाए तो ठीटा बरावर क्या होता है टैनी नुमर्स होता है वह कौन देता है ठीटा ही देता है तो ठीटा बराबर और पास जाएगा क्या 10 मॉटीटीन का माल होता है हम लोग देख पा रहे हैं साठ डिग्री होता है हुआ जब लोग बादलेंगे हैं ठीक है अच्छा सबांब भाय तीन हो और 10 से 10 क्या हो जाएगा cancel out हो जाएगा तो ठीटा बराबर में पास क्या बचेगा पाई भाई तीन ठीक है आप क्या लिखेंगे समसित संख्या के पोलर फार्म को लिखेंगे क्या जट बराबर क्या लिखेंगे mod of z या क्या लिख देते हम लोग आर तौस theta प्लस i sin theta ठीक है और जट बराबर हो जाएगा दो ब्रेकेट में प्लस i sin क्या हो जाएगा पाई भाई 3 ठीक है आप को समझ नहाए होगा आप ध्यान से नोट कर लें और आप समझ भी लें कि फिरसे ह रमें कैसे कर लगाना है ठीक है आपको की दोब कर रहेगा निदी हैकर को क्या सब्सकिक है कि टीक है जामपल नमबर 2 gyhpal निदो में कावर कर रहे bess़ माइनस सोला पान वन प्लेस आई रूट तीन ठीक है यह हमारा क्या है एक्जामपल नंबर दो है आप सबसे पहले तो ध्यान से देखें कि आपको जो समरी संख्या दी गई है उसमें आपको यह और भी मिल गए कि नहीं मिल गए यह और भी नहीं मिल रहे हैं तो फाइंड आउ सयुगमी से क्या करेंगे गुड़ा और भाग करेंगे गुड़ा और भाग करने पर ठीक है ध्यांस देखें जब गुड़ा और भाग करेंगे तो यह क्या हो जाएगा हमारा गुड़ा और भाग करेंगे तो जेड बराबर हो जाएगा माइनस सोला पान वन प्लस आई रू root 3 अपन कितना हो जाएगा इसका इसके साथ ये मायनिस B ये plus B है और ये क्या है A.T. तो पहले լाले का स्वार माइनस क्या हो जाएगा दूसरे बाले का स्वयर यह हो जाएगा वन का 1 स्क्वार माइनेस अई न इंटू रूट 4 तीन का क्या हो जायगा हूंल स्क्वैर ठिक है ये क्या हो जायेगा मेडे पास जेट बराबर माइनस उलैं और माइनस माईनस उलैंड गुड भा एफ है यहां क्यों चुछ स्का एगा एग के सिकिय खोता है तीन आई बड़ा कितना हो जाएगा चार चार को दोनों में डिवाइट करेंगे तो जो समरी संख्या हमारे पास मिल के आएगी बन के आएगी वो Z बराबर हो जाएगी 4.16 प्लेस 4.16 रूट 3 आई ठीक है यह हो जाएगा 4.16 4.16 रूट 3 आई अर्थाथ जो Z की वैल्यू आपको मिली है वो यह है आगे की कहानी में A और B तो Find लूट कर नहीं है तो A और B Find करने के लिए हमारे पास अगर देखे तो A की वैल्यू हो गई माइनस 4 और B की वैल्यू हो गई 4 रूट 3 ठीक है हमारी अगर हम लोग इसे सौल करेंगे ती हो जाएगा और यहां मारा आंसर होगा माइनसर होगा माइनस आर बोलते हैं उसके लिए क्या हो जाएगा आट हो जाएगा अब हमारी बारी है कि हम लोग क्या निकाले थीटा निकाले थीटा अगर थीटा निकाले तो हमारे पास थीटा के लिए वैल्यू होगी थीटा बराबर 10 inverse minus 10 inverse B B की value कितनी है 4 उर 3 कितनी है 4 उर 3 अपान कितना minus 4 अच्छा सौरी यह मेरी है कि हम और चिन लिया है उस सिं में हमारे पास क्या points है के masa माइनस और फिर प्लस ठीक है आपको ध्यान हो मैं得 Thailand मары prosperity मिलते हैं और chic त में ज हम हुआत करने के लिए उसे लिखतेotom होगा वह क्या हो जाएगा पाई माइनस ठीट ठीकए अब यह माईनस यहां नहीं रहेगा क्योंकि हम तो उससे पहली स्सेयर गटे चुके हैं यहुत यह दिमाईनस और प्लस आया तो हम लोग काहुंस सिखाने में रहेंगे दूसरे खाने में और दूसरे खाने के लिए पाई माइनस क्या करते हैं ठीटा क्यों हो जाएगा हमारे पास ठीटा बराबर पाई माइनस यह 4 से 4 कट जाएगा अंडरूट 3 और अंडरूट 3 को क्या कहते हैं हम लोग अंडरूट 3 को कहते हैं पाई भाई 3 क्या बोलते हैं 10 इनवर्स 10 पाई भाई 3 10 से 10 कैंसिल आउट हो हो जाएगा ओर ठीटा पराबरan 5-5डी और 3 में से जब क्या हो जाएगा मारा एक घड़ जाएगा तो मारा आंसर होगा कितना टू पाईबाई 3 कितना हो जाएगा टू पाई बाई 3 ठीक है मैं आसा करता हूं कि सम्रीज संख्या का कौन सा निरूपर दुरूवी निरूपर ठीक है कि आगे देखिए अगर हम लोग देखें तो हम लोग के पास जेट बराबर वन प्लस आई रूट ते और जेट बराबर क्या हम लें यहां दो धानड़ों को आपकी किताब से क्या किया है कवर किया है आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए